Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास 12 के फ्लेमिंगो बुक से indigo chapter पढ़ेंगे, जो कि लुइस फिशर द्वारा लिखा गया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो कहानी है 1916 में सेट की गई हुई है, जहां पे गांधी जी अपना स्टेप लेते हैं और चंपारण के गरीब किसानों की मदद करते हैं। ये जो कहानी है इसमें हमें पता चलेगा कि किस तरीके से वहां के गरीब किसान स्ट्रगल कर रहे होते हैं और उन लोग के लिए गांधी जी जस्टिस और इक्वालिटी के प्रतीक बन के खड़े होते हैं। ये कहानी वहां से शुरू होती है जहां पे चंपारण का इतना बेहतरीन लैंड मास जो रहता है वो अंग्रेजों के अधीन हो गया होता है, वो लार्ज स्टेट में डिवाइड हो गया होता है। वहां के जो ओनर रहते हैं वो इंग्लिश मैन रहते हैं और जो काम करते हैं वहां के मूल निवासी इंडियन टेनेंट्स रहते हैं। हम जानेंगे कि वहां का जो चीफ क्रॉप्स था वो इंडिगो था और हम ये भी देखेंगे कि जो लैंडलॉर्ड्स थे वो उन गरीब किसानों को जबरदस्ती इंडिगो प्लांट करने के लिए बोलते थे और उस इंडिगो प्लांट का 15% वो बोलते थे कि हार्वेस्ट हो जाने के बाद रेंट के रूप में हमारे यहाँ सबमिट कर देना। जो वहाँ के टेनेंट्स रहते हैं वो सभी एक एग्रीमेंट के तहत दब गए होते हैं जो कि ब्रिटिश जबरदस्ती करवाए होते हैं। क्योंकि जर्मनी उस समय सिंथेटिक इंडिगो बनाना स्टार्ट कर दिया था और इसके वजह से जो ब्रिटिश थे उन लोग को अब इंडिगो क्रॉप की आवश्यकता बिल्कुल नहीं थी। अब क्या होता है कि उस एग्रीमेंट से किसानों को आजादी देने के लिए वो उनसे कंपनसेशन डिमांड करना स्टार्ट कर दिए। अब भाई उनकी ही जमीन, वही काम कर रहे हैं, वही पैसा लगा रहे हैं, उसके बाद 15% उनको रेंट के रूप में दे रहे हैं और उस एग्रीमेंट को खत्म करने के लिए ब्रिटिश क्या स्टार्ट कर दिया कि भाई अगर ये एग्रीमेंट को खत्म करना है तो तुम्हें उसके बदले में कंपनसेशन देना होगा। क्या होता है कि वहां पर कुछ अनएजुकेटेड पीजेंट रहते हैं जो इस चीज को एग्री कर लेते हैं और बाकी सब जो रहते हैं वो बिल्कुल भी एग्री नहीं करते हैं। तब तक हम क्या देखते हैं कि उसमें से एक शेयर क्रॉपर रहता है जिसका नाम राजकुमार शुक्ला रहता है। वो कैसे भी करके गांधी जी के साथ मीटिंग अरेंज करता है और उनसे मिलके वो अपने यहाँ का प्रॉब्लम बताता है। जो चंपारण जिले में प्रॉब्लम था उस प्रॉब्लम को वो गांधी जी से बताते हैं और कहते हैं कि हम लोग की परेशानी का जो हल है वो आप ही निकाल सकते हैं, इसलिए आप हमारे साथ वहां पे चलिए और हमें जस्टिस दिलाइए। गांधी जी उनकी बातों को सुनने के बाद वो एग्री कर लेते हैं और उनके साथ ट्रेन के माध्यम से बिहार जाते हैं और बिहार में पटना में जाते हैं और वहां से राजकुमार शुक्ला गांधी जी को अपने साथ राजेंद्र प्रसाद के घर पे लेके जाते हैं जो कि एक वकील होते हैं। क्योंकि गांधी जी बहुत सिंपल ड्रेस पहने होते हैं तो वहां पे जो सर्वेंट रहते हैं वो सोचते हैं कि ये जो व्यक्ति है ये भी एक गरीब किसान है। गांधी जी का प्लान रहता है कि वहां पे वो देखे कि उन लोग की रवैया कैसी है और तब वो पीजेंट के लिए किसी प्रकार के जस्टिस के लिए बात करेंगे। और इन्होंने ऐसा इसलिए सोचा क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट का उस समय का रूल था कि अगर कोई भी नेशनल लीडर या फिर प्रोटेस्टर किसी के यहाँ रह रहा है तो उसको पनिशमेंट दिया जाएगा, उसे सजा दी जाएगी। जब गांधी जी वहां पे पहुंच गए तो गांधी जी के आने का खबर पूरे टाउन में आग के जैसे फैल गया। और ये चीज होने के बाद जो जितने भी वहां पे लॉयर थे और जितने भी पीजेंट्स के ग्रुप थे वो बहुत ज्यादा गांधी जी के सपोर्ट में आ गए और जो वहाँ पे लॉयर थे जो पहले बहुत ज्यादा फीस लिया करते थे, महात्मा गांधी को वहाँ पे देखने के बाद उनका जो चार्जेस था वो भी डिक्रीज हो गया। क्योंकि गांधी जी उन सभी लॉयर को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किए कि तुम लोग को शर्म नहीं आती कि अपने ही देश में रह के अपने ही लोगों से बेवजह का इतना ज्यादा फीस ले रहे हो, और वो भी गरीब किसानों से। जिस तरीके से गांधी जी ने अपना वक्तव्य रखा, ये देख के जितने भी पीजेंट्स थे उनके अंदर कॉन्फिडेंस आया और अब वो इतने साहसी हो गए थे कि वो अपने डर को पीछे छोड़ के किसी से भी लड़ने के लिए तैयार थे। क्या होता है कि बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद, बहुत ज्यादा लड़ाई लड़ने के बाद, बहुत साल बाद उन्होंने किसानों के एवज में जस्टिस प्रोवाइड कराया और यहाँ तक कि उस एरिया में education का नामो निशान नहीं था तो उन सभी के लिए education का भी प्रबंध किया, हेल्थ, हाइजीन, जितने भी कमियां थी उन सब का उन्होंने प्रबंध कराया, पुअर पीजेंट्स का भरपूर मदद किया और फाइनली महात्मा गांधी ने उन सभी को एक पाठ पढ़ाया सेल्फ सफिशिएंसी का और सेल्फ कॉन्फिडेंस का, कि जो तुम्हारे पास है उसमें सब्र करना सीखो और अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखो। और यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.